हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं उसने देश समाज ही नहीं बलकि पूरे कानून को भी बतल कर रख दिया था लेकिन आज हम उस घटना का जिकर इसलिए नहीं कर रहे हैं ताकि हम अपनी फास निकालते हुए ये बोलने लग जाएं कि अब तक तो उस लड़की के गुनेगारों को फासी मिल जानी चाहिए थी क्या उस सजा के असर से उस तरह के वहशी लोगों के मन में खौफ पैदा हो गया है क्या उस तरह की कुलूरताओं का आज अंत हो गया है अंत तो छोड़ी ऐसा लगी नहीं रहा है कि ऐसी घटनाएं कम भी हो रही आए दिन कोई ने कोई ऐसी घटना जरूर हो जाती है जो पिछली घटना से जादा भयानक होती है आखर कब तक हम यूँ शर्मिंदा होते रहेंगे कब तक हमारे देश की महिला आएं इस तरह के खौफ में जीती रहेंगी आज का एकेस सदियों से उठ रहे औरतों के एक सवाल की प्रासंगिक्ता याने के रेलिवन्स को 21 सदी में भी दोहरा रहा है क्या 21 सदी में भी औरत होना पाप है जीटा ना चले चलो श्या मैं बार Jorge मैं आति वर्णा छलीं जा मेरी बेबी को मैं आप से कहा था ना इसे अपने दूद के लावा और कुछ नहीं देना मैणमब अतना दूद होई निरह गिंद्रेस दवाय देरी हूं और आपके लिए टॉनिक अपना ध्यान रखिये वरना बच्ची का ध्यान कैसे रखेंगी आप गुड्डू ये दवाई ये ने दे तू दिवयांका जी जल्दे चलिए नहीं तो आपकी बस निकल जाएगी अरे भाई जला रुको ना भाई वो भाई जला रुको अरे भाई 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 हलो पापा अर भाई भाई पटा अभी कहा है अभी तुसर टोल कासा पोची हो अचहा ईसु मैंने तरह स noi ढौर को अपॉकेंट, के थाइरे मिल था कल की कोई ँडिंवर आपॉकेंन लेकिन आज शाम सा benefit के ऐलो यह थाज बता क्या करना है से influencersल़ आज़ साथ बजे बहुत लेट बहुत फाप इस बहुन बहुत लेड हो जाए व Mes bankrupt एक है बापा आप घर कब आ रहे हो पिछले वीकेंड भी घर नी आये थे बटा पिछले वीकेंड पर यहां बहुत काम था लेकिन इस वीकेंड पर पक्का मिलेंगे राई बापा तिरे में गुलाम है यह देख अपने मेराणि आई है जो आज अपना किसमत बदलेगे आपी तरी किसमत काभी नहीं बदलेगी वाले सुच्छिण घरते पते लगाते हैं आप वाट अज़ाने नहीं साइड़ागे। आभ ऐसे कुछिंटे जया जो हो अजो वह थेत हो जो आपको किसी अधिका प्रोब्लम हा लापका लिए अपे उसलेश्ट किसे अधिक लिगी ना भीडी इस जिंदाए ना थेसे लिए जось या ताथ बीडी आदू आटेश्टा इस और आते हैं यह इतिक हालें पर कुछिंदा अभी इतनी दूर से आई है, आते ही चल दी, तेरी बहन भी नाइट ड्यूटी के लिए निकल जाएगी, और मैं अके लिए, मामा मैं नौ साड़े नौ बचे तक आ जाऊंगी, अरे पर तेरा रोज रोजी गाओं के घॉस्पितल जाना जरूरी है क्या, वह इतनी से पैसो के अधे लिए ठक नहीं जाती क्या, तभी अपने बारे में भी सोच नहीं आ कर, समझी? जा सोची अपने बारे में? यहीं तो पादर है थी, तुम्हें बता ही नहीं है कि तुम लाइफ में कितना पीछो रह बीए? स्वाती, लाइफ ना एक लंबी लकीर नहीं है, एक लंबा सर्कल है, इसमें आगे वाला भी घूम रहा है और पीछे वाला भी, और मैं अपने आपको इसमें से हटा कि मैं बीच में आ गई हूँ, और जाहा हूँ पाँ, खुश हो, क्या खुश है? अरे वो तेरी बैचमेंट है ना, वो क्या नामे उसका सुकन्या, आस्ट्रेलिया चली गई है वो, करोडो का पैकेज मिला है उसको, और तो ये गवर्मेंट हॉस्पिटल में डॉक्टर बन के खुश है, अमा गवर्मेंट हॉस्पिटल मरीशों से भरे हुए है, और डॉक् अगर मेरे जैसे डॉक्टर भी करोडो की बीचे भागने लग गए तो करीबू का क्या होगा, हो गया कब हाशे, हाँ हो गया, और वैसे भी मुझे डॉमेटोलोग्स की अपोईमेंट के लिए लेट हो रहा है, बाई, बाई क्या है, अरे यार, यह चुटी दारू लाने गया, यह अपना कीड्नी बदल वाने गया, हाहा, क्या होगा है क्या है क्या है, अरे यार, आई नहीं आभी तक हुओ, अरे आएगी, स्कुटी छोड़के थोड़ी जाएगी, आएगी यह आएगी, अरे अरे गपना है क्या है क्या है अरे रहे लोगा है पने वोगतो दोड़ा है वोग़े वोग़ी तो आप गार पंचचर है अजब कहें वाड़म अब टेशन मत लिजे यहां आगे ही एक पंचर की दुगान है थांक्यू मेडम देखिये आप रहने दीजे मेरा लड़का यह पंचर लगवा के आएगा नहीं में मैंनेज कर लूंगी थांक्यू मेडम इस जराथ को इसको किदर खीच के लेके जाओगे एक मेड़े इदेना आवए आवए आवर माडम का पंचर लगवा के आजा अरणी देखिये कोई बात निम्हां कर लूंगी बैलन्स यही पूर आप टेंशन मत लीजे इगे यह जा लीजा लीजे लिजे आप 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 हादी हलो स्वाती मेरी स्कूटिया टोलना किक पास पंक्श्वर हो गई है और एक ट्रक ट्राइवर ने अपने आदमी को भेजा है पंक्श्वर ठीक कराने तो प्रोब्लम क्या है यहां बहुत अंधेरा है और आज पास सब क्रक्शी नजर आ रहे स्वाती मुझे बहुत डर लग लग तो तू टोलना किके बात चली जा ना अगर मैं यह से गई और उन्होंने मेरी स्कूटिक आयप कर दी तो तो तू ही बता मैं क्या करूं प्लीज मुझे बात करती रहना मुझे डर नहीं लगेगा पर दी मैं अभी बिजी हूँ अच्छा चल तो अपने काम कर मैं बाद में बात करती बाई पंक्चे ठीक हुआ ने हुआ मैं वह दुखान मनता अब क्या है दी स्वाती पंक्चे अच्छा बंद है तो इक काम करो स्कूर्टी छोड़ो, कैब लो और घर जाओ वैसे भी काफी रात हो गई है और बार बार मुझे कॉल मत करो मैं बहुत बिजी हूँ पाती सुन हाँ मा स्वाती वियां कभी तक आई नहीं अब तक नहीं पहुची नहीं और उसका फोन भी बंद आ रहा है अम्मा उसके फोन के बैटरी चली गई होगी मेरी अभी थोड़ी दे पहली उससे बात हुई थी वो टोल प्लाजा के पास थी उसकी स्कूर्टी पंक्चर होगी थी तुने मुझे पताया भी नहीं अरे अम्मा अब टेंशन क्यों ले रहे हैं वो आ जाएगे अभी अब जिस नुबर को तायर कर रहे हैं वो इस्द मेश एफ्ट शॉप्स है आप जिस नंबर को टायर कर रहे हैं एको लेकी बीटे सबक्रेश के लिए रहे हैं दो, कि कुछ ते है निर जरी जरी, कि अमा थाटा विए लेकी फेक प्रूर पीजिक को दूने एक लिए यहाँ थी लेकिन फॉन पे तो तू पो मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा था इसलिए मैं आफिस के कार लेकी यागे च्या ठीक नहीं लग रहा था स्वाती अमा आप सिकर मत करो दीशा इत भर पहुँच गई होगी आप घर जाके देखिये ना हाँ चलिए सुनना मैं भी चलती हूँ ना ते अमा अमा प्लीज तु देख लेगी ना हाँ हाँ अना आप अमा को लेके घरजाए ना तेखिये यहाँ पेट्रोलिंग पे हैं और ऐसा कुछ भी गलत नहीं हो सक्टा यह जगह बिल्कुट सेफ है मेरी वहन बहुत गबराई हुई लग रही थी उसना यहीं से कॉल किया था मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है अब पीज कुछ करिये ना देखिया आप परिशान मत होईए आप एक काम कीजिए खाने जाहिए वहाँ जाके अपनी कंप्लेट दर्ज करादी रहुल यह काम करते हैं भी के इमेल आइडी सेना उनके लोकेशन का पता लगाते है तुझा उनके इमेल आइडी का पासवर्ड भी बता है क्या हुआ आइटिंक दीने अपना पासवर्ड चेंज कर लिया क्या जया गैरा बज रहे हैं और दिविंक अभी थत्मी आई है इसलिए तो डर लग रहा है यह काम करो तुम और स्वाती अभी पुलिस सेशन जाओ और कंप्लेंट फाइल करो मैं भी बस यहां से निकलता हूँ ठीक है ठीक है तो आपकी बेटी टोल पलाजा के पास से गाया भी जी सर दी की स्कूटी टोल पलाजा के पास पंक्चर हुई थी कि अभी बताया था कि वहाँ पे ट्रुक खड़ा था देखे मेडम क्या है ना कि टोल पलाजा को जो एलाका है वो हमारे पॉलिस स्टेशन के एरिया में याथ आपे काम किजिए करिम गंफ पॉलिस स्टेशन जाईए और वहाँ पे आपके तंबिन लिखवाईए एक मिनट इस सर्मेड बेटी देवियंका कहीं मिल नहीं रही है गाड़ी रोको भाई क्या पागल हो है क्या हामे पागल हो क्यों मुझे भी उसके साथ गेम कहला है लड़की का नाम दिव्यांका राओ उम्र क्या है? 27 27 कोई बॉइफन वगएरा? जर ये सब क्यों पूछ रहे आप? अरे पूछना पढ़ता है मैडम हो सकता है वो आपको बिना बता है अपने किसी बॉइफन के साथ भाग गई हो ये क्या बख्वास कर रहे हैं आप देली जी जो भी हुआ इस पर लिख दीजी उस वक्त ड्यूटी पर तैनात उस पुलिस कर्मी के ख़र जिम्मेदाराना शब्द किसी तमाचे से कम नहीं थे और वो तमाचा उस लड़की और उसके परिवार पर नहीं था बलकि पूरा समाज उस तमाचे की गून से दहलने वाला था अगर तब इस फामले को गफीरता से लिया गया होता तो शायद शायद इस केस का जिक्र हम आज आज आपसे नहीं कर रहे होते हैं ये एक ऐसी लापरवाही थी जो पुलिस डिपार्टमेंट के लिए एक काला धबा साबित होने वाली थी और इस लापरवाही का अंजाम बहुत ही जागा डरावना था हलो जी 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 हम अभी आते हैं किसका फोन है पापा पुलीस नमें बुला है हूच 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 झालाएं पालाएं चाऊचिए रखिए प्रग कर दोगा है कि इा ये दिवींक और बाज़िंग। प्रप्राइब प्रप्राइब रियाम कि अज़ेंगा के सामोहिक बलातकार और उसकी हद्या के बाद ये केस हमारे देश के लिए बहुत-बड़ा मुद्दा बन गया था बड़े-बड़े राजनेता और सेलेब्रिटीज अपनी प्रतिक्रिया देने लगे थे और जिन पुलिस कर्मियोंने दिव्यंका की मिसिंग रिपोर्ट पाइल नहीं की थी उनने सस्पेंट कर दिया गया था और इस केस की चांच की लिए तुरंट ही एसाइटी का कठन किया गया और चांच का सुम्मा एसपी आदिल खान को सौंटिया गया लोग हम पर अपनी भडास निकाल लें गुस्सा हो रहे हैं और उनका गुस्सा जायज भी है पर एड़ी हमें अपनी वर्दी पर लगा ये दाग धोना है हमें किसी भी कीमत पर दिव्यंका की गुनागारा को पकड़ना है और इक बासर इस लाश को सबसे पहले दूद वाल सबसे पहले दिव्यंका की देड़ बड़ी को यहाँ पर देखाता है साम में रुजाना सुबा पांट बजे के आसपास यहीं से दूद बेचने के लिए जाता हूं तो देखा कि यहाँ आग जल नहीं तो मैं चला गया लेकिन वापस जब मैं आठ बजे के आसपास आया यहां पर देखा यह तो लाश है जो जल रही थी अ उस वक्त यहां पर किसी को आते जाते है देखा था नए जाल करो किसी को बचाता हो नहीं था सब निसे तरह से लश का ज़ला गया है पाट्रॉल इस्वाल को हगया व। और दिवयंका की स्कूटी गाय तो वो सकता है उसकी स्कूर्टी का ही पेट्रोलिश सेमाल को हाँ, स्कूर्टी ढूंड़ने पर ध्यान दो, शायद किलर को को लीड मिले है। कल दिवयंका अपने डर्मेटरीजिस के यहां से, वहां से टॉल प्लाजा था काई थी। बिन अजिर को बोल दिया है, डर्मेटरोजी से मिलने के लिए। लेगिंग जब दिवयंका के अपने बहन से बात हुई। उस वक्त वो टॉल प्लाजा पर थी। और टॉल प्लाजा से यह जगा तक्रीबन 30 किलोमेट दूर है। उसे शहाइज जबरतासी हो लाए गया हूँ। आने जाने वले रास्तों पर कितने भी CCTV हैं। कल लाती सब की फुटेज ने कल आए। मैं दिवयंका की बहन से मिलता हूँ। सर। मैं दिवयंका मुझसे रोजशिया का ट्रीट्मेट ले रहती। हम्, बेटर प्रोलेशन, तीन चाहर सिर्टी में स्किन परफेक्ट हो जाएगा, थैंक्यू दॉक्टर, और करीब सारे साथ बज़े वह यहां से चली गई थी, डॉक्टर स्वामी क्या दिवंका कसाथ कोई और भी हाय था, जी नहीं, वाकेल ही आय थी, हमें आपकी क्लिनिक के बाहर की से सिजिंग पुड़ेट चेकरने हैं, देखिए, मैं समझ सकता हूँ इस वक्त आप किस तकलिफ से गुजर हैं, पर हमारा आप से बात करना बेहर जरूरी है, जब हम गुहार नगा रहे थे, तब आप कहा थे, आप लोगो ने अगर पहले स्टकलिया होता ना, आज अज़ती हैं, हमानते हैं लापरवाही हुई है, पर हमारे कोई भी कोश़श इस लापरवाही भरपाई नहीं कर सको, पर हम दिवयांका के गुनागरों को पकड़ना चाहते हैं, इसमें हमें आपकी मदद की ज़रूरत है, मदद चेड़ी आपको, बताएए किय से मदद कर स कर रात मों आपके कॉंस्टेबल को सब साफ साफ दिख रहा था दी भही टोल प्राजा पे ही थी लेकिन उसे कुछ नहीं किया किस कॉंस्टेबल की बाप करें हैं हम कर एंपोर पुली स्टेशन में गए थे लेकिन वह वापस नहीं आई उसी जगह पे एक TCR भाड भी खड़ी थी सर्ड पर आपके कॉंस्टेबल को लगा ही नहीं कि दी के साफ कुछ गलत भी हो सकता है आप अपने लोगों से पूछिए कि वो कई क्रिमिनल्स के साफ तो नहीं मिले हुए उन सब को सिस्पेंट किया जा चुका अब मैं आपसे वादा करता हूँ जो जो भी इसमें शामिल था उन्हें बक्षा नहीं जाएगा पर मेरी बेहन तो वापस नहीं आएगी ना सर देखी मैं समझ सकता हूँ यह कैसा जखम है जो असानी से नहीं भारेगा पर इतना आप भी चाहेंगी ना जिसने भी आपकी दीए के साथ यह गिनाओनी हरकत की आपकी बेटी के साथ गलत किया उसे उसकी किये के सजा मिलनी चाहिए बोली आपकी दीए से फोन पर क्या बात हुई थी उसने सबसे पहले मुझे ही कॉल किया था पर आपकी दीए अधी मेरी स्पूलिया टोलना कि पास पंक्षर हो गई है और एक ट्रक ट्राइवर ने अपने आदमी को भेजा है पंक्षर्ट ही कराने तो प्रोब्लम किया है यहां बहुत अंधेरा है और आज पास सब ट्रक्स ही नजर आ रहे स्वाती मुझे बहुत डर लगा पहले उसने कॉल किया था तो मुझे लगा सब ठीक ही होगा पर दोबारे जब उसने कॉल किया था वो बहुत पानिक साउंड कर रही थी क्या कहा? एक्जेक्टली क्या कहा? इस मुझसे बात करती रहना मुझे डर नहीं लगेगा पर दी मैं अभी बिजी हूँ मुझाती थी कि जब तक वो हादमी पंक्चा ठीक करवा रहा है तब तक मैं उससे फोन पे बात करती रहू पर जब उसने दोबारा मुझे कॉल किया अब क्या है दी? स्वाती पंक्चा शॉप बंद है तो एक काम करो स्कूर्टी छोड़ो, कैब लो और घर जाओ वैसे भी काफी रात हो गई है और बार-बार मुझे कॉल मत करो पर मुझे समझ है नहीं आया कि वो किस परिशानी में थी तेरा मने जब कॉंटाक्ट करने की कोशिश की तो आप जिस नबर को तायर करने में वो इस समय स्विच्ट आफ है प्राजा की काल्यात की पुरी फुरेज निकलाओ जिवेंका की स्कुटी बंचर हुच्ट आसपास जितनी बंचर की दुबाने सब्यों कापाता का चाँ आप जिए पुटी जड़ी है जो आप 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 आव आप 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 अपारीबका हूं अब इस लड़की को तो मैंने नहीं देखा है लेकिन कल रात यह स्कुटी लेकर दो लड़के आए तो कहीं है यह यह दौननो रखोने पांचार लगवाया नइ साफ तुटी पंचर थी ही नहीं कोड़ी पंचर नहीं थे नहीं साब वो तो बस हवा बर्वाने आए थे तो स्कूटी की दोनों नंबर प्लेट टुटी भी थी पर मैंने इतना ध्यान नी दिया कि उसके बादो लोग मुझसे पेट्रोल मांगने लगी सुनना तरह पास को एक्षा गाड़ी वाड़ी खड़ा रहेगा तो उसमें से थोड़ा पेट्रोल निकल के देना अंचर वाला हूं गराज वाला थोड़ी हूं पेट्रोल चो तो पेट्रोल पंपी आओना है इधर बाजी में तो है या कि मुन दोनों लड़कों के स्कैच बन है क्या मैं दर्थल मैं यहां पर नया हूं मुझे कुछ पता नहीं है पर शायद आगे पंचर की दुकान है तो आप वहां पता कर सकते हैं आगे जी हूं तांक्यू सर इसके पीछे एक लड़का था जो इसे फालो कर रहा था कर दो कर दो है कि अगब कर दो कि को सब्सक्राइब राच लड़का था कि मुझे लिड़का था पट यहां बहुत अंधेरा और आसपास तर अशिन रारे इस वाकि मुझे बहुत डर लगा यह प्लीज मुझे बात कर्दी रहे ना मुझे तर नहीं लगेगा तो एक काम करो स्कूर्टी छोड़ो, कैम लो और घर जाओ वैसे भी काफी रात हो गई है और बार-बार मुझे कॉल मत करो पापा, घर कब आ रहे हो? अगर मेरे जैसे डॉक्टर भी करोरो के बीछे भागने लग गए तो करीबो का क्या होगा? सर, लड़का थोड़ी दूद पर था, इसलिए नहीं दिख रहा है कुछ पातो ने रहा? नहीं सर अगर का स्केच बनवा सकता है? ट्राइ कर सकता हूँ, सर लेके जाए सर लेके जाए सर लेके जाए सर रात का फोटेजे क्वाफेट से दिखा सरे शाम की फोटेजे सर अदिवयंका की लास्ट विजोल है सर यहां रात में PCR वैन खड़ी थी मुझे नहीं लगता है यहां को फूआ होगा अदिवयंका यहां से 30 किलमेटर दूर खोता नहीं गई हूँ उसे जबरदस्ती ले जाया गया हूँ जो भी हूँ यहीं हूँ यह पीसीर में मौजूद किसी पुलिस वाले को नजर नहीं हूँ अदिवयंका डर्माडरोड जिसके कास कैब में गई तो वापस भी किसी कैब में आई हूँ स्वाथी ने बताया था के दिवयंका किस कूटी का पंचे लगावने वाला को ट्रक वाला था और डे फूटेज में ट्रक दिखाई दे रहा हूँ दूसरी फूटे चेकरी जिसमें ट्रक कर नुमर साफ नदरा जिवयंका जहां पनी स्कूटी पार्क की थी स्ट्रफ्टर स्कूटी यहां गडिए और ट्रक वालाँ प्राइर श्कन कर पस-पस इंगरे करो श्याद को यह दे बेंगा की स्कूटी लग रहा है ओ किस्टी यह स्ट्रफ्ट स्ट्रफ्ट किस्ट्र लुग जर्फ्टी यह जर्फ्ट गड़ाया देखा श्याद स्ट्रफ्टी यह जर्फ्टी यह सब्सक्राइब सार वो अड़का मुझे ठीक मही लगा था जब मैं उसके पिछे गया तो देखा वहां इसकोटी पे दूसा ड़का बैठा था और वो दोनों अड़की उसकोटी से चले गया यह यही सकोटी थी आज साब इसकोटी इसी रंगी थी आज साब आज साब आज साब इसकोटी जितिते रंगी एसकोटी कि दिवेंका करेप यहीं हुआ होगा वहाँ लोग ना टखड़ा किया था ताके हाईवे से आने जाने वाले किसी भी गारी को कुछ पाता ना चाले कुछ दिखाई ना थे कुछ चुनाया ना थे से टेकश में याप भी आखड़ायो यहाँ सभागो यहाँ गन्हीं दिखने यहां दें यहां प्लरट टुक है कि साथ इतना कुछ है तुमने कुछ नहीं देखा..शामील ना ज़रूर साब लेकिन राद को निकल जाता हूं सार्वा गुंगं गुंक को चाय बचता हूं यहां पे ट्रक खड़ा था, किसका है? साहब, यहां पे तो बहुन साइट ट्रक आते हैं सा, मेरी उसे कोई बाच्छेत में हुथ यहां पुछ यहां से सिर्फ 200 मेटर की दूरी पर विसीयर बैंड खड़ी थी कि रिमनल इतने बेख़फ थे हमारे देश की महिला है ख़ौफ में हम सब ख़ौफ में हैं युकिस देश में आम इंसान नहीं अपराधी बेख़ुफ घूमते हैं शहरों और पीडितों के नाम बदलते रहते हैं पर अफसोस यह हैवानियत थमने का नाम ही नहीं लेती हैं पर हम अपना गुस्ता दिखाते हैं इससे पहले हम अपनी चर्शा शुरू करें हमारे दर्शक जो इस वक्त हमें लाइफ देख रहे हैं सुन रहे हैं वो अपने प्रतिक्रिया हमको हैश्टाइप खौफ ते लंगाना पर भेज सकते हैं अब जोड़का है जो पैट्रोपंग से बोड़ में पैट्रोलेन है और सर पैट्रोपंग के दूसरी फुटेज में यह लड़का एक दूसरी लड़के इसा देवया अगा कि स्कुटी पे जा तो बोदेख जाए देख हीता है और ये ट्रुक भी इसके पीछे गे ये तो वही ट्रुक है ये दिवेंका के स्कूटे के पास भी नज़रा रहे था अंतुम साथ ये ट्रुक वाला भी इस सब में शामिल है इस सब में तीन लोग शामिल है ये तो कन पमें अधियन से जाला भी ओसा नोगा वो तोल प्लाजा पर काम काने वाला लगका वो एक स्केट्पन वान वान वाला था एड़ी हुआ ये सर् अकी बेटा इतना परिशन क्यों लग रहा है अमी अमी वो लड़की लड़की कौन सी लड़की कौन लड़की मालूम नहीं एक लड़की मेरे ट्रक के नीचे आगया अमी क्या वहां से ट्रक लेके भाग आया शायद वो लड़की मर गई होगी ये लड़काइड में से नहीं है ये कोई और है इन सब के शनाप क्यों रो मुझे इस सब के सब अंदर चाहिए जल्द से जल्द सर एक फुटेज में लिए जिसमें ट्रक का नंबर विजिबल है इसके मालिक को उठाय तो उसने बोला कि अखील नाम का ड्रैवर इस ट्रक को चलाता है अगिल को उठाने के लिए मैंने बेजाए इटिल को चला इदर देखो चेकिंग करो कि अएट रहे हैं मैं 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 बैटेने कुछ नहीं किया तो डोल यूफ फैर दूसराथिकां पुछोई इस कुरू आप लोग और एसे केसे भुशी जा रहे हूँ एक नड़की का रेप क्या है और चलाया है उसको इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है देलंगाना से देलंगाना की प्रिता का रेप और हच्चा करने वाले सारो आरोपियों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है इस व इस नर्ड दिया था लेकिन उस ने इतना गंदा काम किया में उसे नहीं बचाऊंगी उसे फासी देढ़ कुझ लेन देना नहीं है इस इंसान से संचाहे कुछ भी करो इसके साथ तो सब्सक्रा इब करता मैं इसके साथ लिए जो गरेगा अट मैं इन सबको का इंशीन पर ल वो बार बार किसी को फोन कर रहे थी, सुचा हाथ से निकलना जाए, इसलिए उसको यही से उठा लिया थी सर, हम उसको उठा के यहां पे लेके आए, उसका नमबर अफ्लेट तोड़के सुरोजर में स्कूटर में हवा भरने लेके गए, परे ट्रक में शोटू का भी मन किया, सोचा उसको फेक के कही जला दे और इसलिए हमें ज्यादा पेट्रोल चाहिए था, वो पेट्रोल पंप वाले ने हमें बोटल में पेट्रोल भी ने दिया और यहां से 5 km आगे जो दूसरा पैट्रॉल पंप है उसे बाटल में 2 लेटर पैट्रॉल लिया और उसा यहां से 30 km दूर ले के है अब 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 उसको यहां लेकर आए अब उस जिन्दा थी तुम लोगों ने से जिन्दा जिला दिया देवियंका एक ऐसी डॉक्टर थी जिसने अपनी काबिलत का इस्तमाल गरीब और लाचार लोगों का इलाज करने में किया लेकिन आज हम ऐसी लाचारी से गुजर रहे हैं जहां हमें अकील, सूरज, नयन और छोटू जैसे वहशियों का कोई इलाज नजर नहीं आ रहा है आजगारों को बीट चुराहे में खड़ा करके सूली पर लटका देना चाहिए, उन्हें गोली मार देनी चाहिए अब आप ही बताइए कि हम ऐसी सोच पर फूल चड़ाएं या फिर कानूनी प्रक्रिया का इंतजार करें ये हताशा ये गरम जोशी अब चरम पर है हमें एक ऐसे निर्मान की जरूरत है, ऐसे महौल की जरूरत है जहां महिलाओं के मन में ऐसे लोगों का खौफ खत्म हो जाए बलकि उन वैशियों के मन में ऐसा खौफ पैदा हो कि वो इस तरह की कुरूरता करने से पहले हजार बार सोचे अब मैं अनूप सोनी आप से बढ़ा लेता हूँ फिर मलाकात होगी क्राइम पिट्रोल सतर्क के ब्लैक हेडलाइन अध्याय में एक और नए केस के साथ और याद रखें क्राइम और आपके बीच में सिर्फ इतना फर्क है कि आप कितने सतर्क हैं सतर्क रहें, सुरक्षित रहें जैहिल क्षर रहें